Good morning all of you. आज हम subhodh vyakaran से चैप्टर थ्री शब्द विचार पढ़ेंगे। सबसे पहले हम पढ़ेंगे शब्द किसे कहते हैं। जब भी हम कोई बातचीत करते हैं या कुछ लिखते हैं तो किसी न किसी भाषा का सहारा लेते हैं। भाषा वाक्यों से मिलकर बनती है और वाक्य शब्दों का अर्थपूर्ण समूह होता है। शब्द वर्णों को मिलाकर बनते हैं, लेकिन वर्णों का यह मेल एक प्रकार का लेकिन वर्णों का यह मेल इस प्रकार का होना चाहिए जिसका कोई अर्थ भी हो। उदाहरण के लिए साथ दिए गए चित्र को देखिए। यहाँ दो शब्द दिए हैं, कमल और मकल। कमल यह अर्थपूर्ण शब्द है, जबकि मकल यह अर्थपूर्ण शब्द नहीं है। तो यहाँ शब्द उसे कहेंगे जहाँ वर्णों का सार्थक मेल हो और एक अर्थ मिल रहा हो, उसे हम शब्द कहेंगे। चलिए देखते हैं इसकी परिभाषा। वर्णों के सार्थक मेल को शब्द कहते हैं। अभी हमने आपको बताया वर्णों का सार्थक मेल जहाँ वर्णों को मिला के शब्द बनाया जाता है और उस शब्द का एक अर्थ मिलता है हमें, उसे हम शब्द कहेंगे। चलिए अब देखते हैं शब्द भंडार। शब्द किसी भाषा का आधार होते हैं। किसी भी विचार या तथ्य को पहुंचाने के लिए उचित शब्दों का प्रयोग करना आवश्यक होता है। जिसके पास जितने अधिक शब्दों का भंडार होता है, वह अपनी बात को उतनी ही अधिक कुशलता और प्रभावशाली ढंग से दूसरों तक पहुंचा सकता है। किसी भाषा में प्रयोग किए जा रहे शब्दों के समूह को उस भाषा का शब्द भंडार कहते हैं। जिस भाषा के पास शब्दों का भंडार होता है, वह अपनी बात को उतनी ही अधिक कुशलता और प्रभावशाली ढंग से कह सकते हैं, उसे शब्द भंडार कहते हैं। चलिए देखते हैं शब्द भंडार की परिभाषा। किसी भाषा में प्रयुक्त किए जा रहे शब्दों के समूह को उस भाषा का शब्द भंडार कहते हैं। चलिए अब देखते हैं शब्द और पद। पद की परिभाषा देखते हैं। वाक्य में प्रयुक्त किए जा रहे शब्द को पद कहते हैं। शब्दों का वर्गीकरण। शब्दों को मुख्य रूप से चार निम्नलिखित आधारों पर बांटा गया है। उत्पत्ति या स्रोत के आधार पर, रचना या बनावट के आधार पर, अर्थ के आधार पर, प्रयोग के आधार पर। आज हम उत्पत्ति या स्रोत के आधार पर शब्दों के भेद देखेंगे। यहाँ उत्पत्ति या उत्पत्ति के आधार पर शब्दों को पांच भागों में बांटा गया है। तत्सम, तद्भव, देशज, विदेशी, मिश्रित।
सबसे पहले हम देखेंगे तत्सम शब्द। तत्सम शब्द वह होते हैं जो हिंदी भाषा की उत्पत्ति।